स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने ही चैनल पे। इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं जो ये ओमान वर्सेस नामीबिया की टीम के बीच में जो ये सेकंड टी ट्वेंटी का मैच खेला जाएगा, इस मैच के बारे में इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे। तो आप लोग वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक पूरा देखना ताकि आपको सब कुछ अच्छे समझ में आ जाए और आप लोग अपनी खुद से बेहतरीन टीम बना पाओ। तो सबसे पहले दोस्तों अपने डेट एंड टाइम की बात करें तो ये मैच सेकेंड अप्रैल शाम चार बजे से अल अमरात क्रिकेट ग्राउंड में खेला जाएगा। मैच फॉर्मेट की बात करें टी ट्वेंटी का ये फॉर्मेट रहने वाला है। अगर दोस्तों अभी तक आप लोग मेरे टेलीग्राम से नहीं जुड़े तो आप लोगों का टेलीग्राम से जुड़ना काफी इंपॉर्टेंट रहेगा, क्योंकि टॉस के बाद की सारी अपडेट आपको मेरे टेलीग्राम पर ही मिलेगी और जो इस मैच की फाइनल टीम होगी वो भी वो टेलीग्राम पर ही देने वाला हूँ। तो इस वजह से आप लोगों का टेलीग्राम से जुड़ना काफी इंपॉर्टेंट रहेगा, तो आप लोग जुड़ जाइए। लिंक आपको इसी वीडियो का डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा मेरे telegram channel का। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं पिच रिपोर्ट से। तो दोस्तों इस पिच की बात करें तो ओवरऑल ये एक बैलेंस विकेट रहता है। फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर यहाँ का एक सौ बावन का रहा है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे जो विकेट मिलते हैं वो पेसर्स को ज़्यादा मिलते हैं, तो उसी के हिसाब से आप लोग अपनी टीम क्रिएट करना। अब यहाँ पे दोस्तों हम लोग इस वेन्यू के बारे में थोड़ा सा और जाने तो टोटल टी ट्वेंटी इंटरनेशनल के यहाँ पे अभी तक अस्सी मैचेस खेले गए हैं, जिसमें से तैंतीस बार पहले बैटिंग करने वाली टीम जीती है, सैंतालीस बार यहाँ पे चेसिंग करने वाली टीम जीती है। यानी कि जो टीम यहाँ पे टॉस जीतेगी वो यहाँ पे पहले बॉलिंग करना चाहेगी, क्योंकि जो टीम यहाँ पे बाद में बैटिंग करती है उसके जीतने के चांस भी ज़्यादा हो जाते हैं। अब हम लोग यहाँ पे पेस वर्सेस स्पिन की बात करें तो जो लास्ट लास्ट दस टी ट्वेंटी के मैचेस इस वेन्यू पर खेले गए हैं, अगर आप लोग उनमें देखोगे तो यहाँ पे पचहत्तर विकेट पेसर्स को मिले, वहीं इकतालीस विकेट स्पिनर ने निकाले हैं। यानी कि आप लोग यहाँ पे साफ साफ देख के समझ सकते हो कि यहाँ पे पेसर्स आगे रहते हैं, तो उसी के हिसाब से आप लोग अपनी टीम क्रिएट करना। अब यहाँ पे दोस्तों जो लास्ट मैच खेला गया, यानी कि जो इसी सीरीज का फर्स्ट टी ट्वेंटी मैच खेला गया वो भी इसी वेन्यू पे खेला गया, तो आप लोग उसका यहाँ पे स्कोर कार्ड भी देख सकते हो ताकि आपको यहाँ पे थोड़ा सा और समझ में आए। तो दोस्तों लास्ट मैच में यहाँ पे ओमान की टीम ने पहले बैटिंग करते हुए एक सौ नौ बनाई नौ विकेट के नुकसान पे, और नामीबिया की टीम ने इसको चेस किया एक सौ चौदह बनाकर छह विकेट के नुकसान पे लगभग अठारह दशमलव चार ओवर में। अब इस अब इस मैच में आप देखोगे तो पेसर्स को बारह विकेट मिले, स्पिनर को सिर्फ तीन विकेट मिले हैं। तो आप लोग यहाँ पे साफ साफ देख सकते हो पेसर्स यहाँ पे काफी अच्छा करते हैं, तो उसी के हिसाब से आप लोगों को अपनी यहाँ पे टीम क्रिएट करना है। अब यहाँ पे दोस्तों हम लोग पहले बात करते हैं ओमान की टीम के बारे में। तो दोस्तों ओमान की टीम की बात करें तो ओमान की टीम अपना यहाँ पे लास्ट वाला मैच हार के आ रही है। अब हम लोग यहाँ पे ओमान की टीम की प्लेइंग इलेवन और प्लेयर स्टार्ट्स के बारे में जानते हैं, तो आप लोग यहाँ वीडियो को बिल्कुल स्किप मत करना ताकि आपको यहाँ पे हर एक प्लेयर के बारे में अच्छे समझ में आ जाए। तो सबसे पहले बात करें कश्यप प्रजापति की, आपको ओपनिंग करते हुए देखेंगे चौबीस का एवरेज रखते हैं, ठीक ठाक खिलाड़ी टी ट्वेंटी के हैं, आप लोग पिक करना चाहो बिल्कुल कर सकते हो। लास्ट में तैंतीस बनाए, उससे पहले का फॉर्म भी आप इनका यहाँ पे देख के चल सकते हो। प्रतीक अठावले हैं, विकेट कीपर बल्लेबाज है, राइटी बैटिंग करते हैं, पच्चीस का इनका एवरेज है, लास्ट में पंद्रह बनाए, उससे पहले का आप इनका भी यहाँ पे फॉर्म देख सकते हो। आकिब इलियास है, राइटी बैटिंग करते हैं, ऑफ ब्रेक बॉलिंग डालते हैं, अड़तीस मैचेस में आठ अट्ठावन रन है, सत्ताईस का एवरेज है, उन्नीस विकेट है। ये प्लेयर काफी इंपॉर्टेंट है क्योंकि लगभग आपको तीन से चार ओवर की बॉलिंग देंगे, प्लस अच्छी खासी बैटिंग भी करते हैं। इनके अलावा दोस्तों यहाँ पे आप देखोगे जीशान मकसूद हैं, अपने टीम के कैप्टन हैं, लेफ्टी बैटिंग करते हैं, लेफ्ट ऑर्थोडॉक्स बॉलिंग कराते हैं, छप्पन मैच में ग्यारह सौ से ज़्यादा रन है, तीस का एवरेज है, चालीस विकेट है। ये भी अपनी टीम के मैन ऑलराउंडर है, अपनी टीम में लेके इनको भी जरूर चलना है। खालिद कैल को आप लोग जीएल में ट्राई कर सकते हो, तीन ही मैच अभी तक इन्होंने खेले हैं टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में, जिसमें अट्ठासी रन से लास्ट में एक बनाए, पर ठीक ठाक ये हिटिंग करते हैं। इनको आप लोग जीएल में जरूर ट्राई कर लेना क्योंकि बैटिंग करने थोड़ा सा नीचे आते हैं, इस वजह से स्मॉल लीग में रिस्की रहते हैं, पर आप लोग जीएल की टीम में रोटेट कर सकते हो। आयान खान है, इनको भी आप लोग यहाँ पे जीएल में ट्राई कर सकते हो, या फिर ओमान की टीम पहले बैटिंग करती है तो आप लोग स्मॉल लीग में भी कर सकते हो। पार्ट टाइम बॉलिंग भी कराते हैं, बैटिंग भी कर लेते हैं, तो आप इनका भी यहाँ पे देख के चल सकते हो। मेहरान खान है, ये प्लेयर इंपॉर्टेंट है। लास्ट मैच में अगर आपने देखा होगा इनका सिलेक्शन दस परसेंट के आसपास था, पर फिर भी हमने इनको अपनी टीम में पिक किया, जिसमें ये दो विकेट लेके गए, क्योंकि लगभग यहाँ पे अभी जो रिसेंट में मैचेस खेल रहे हैं उसमें काफी अच्छी बॉलिंग भी करा रहे हैं और बैटिंग आ गई तो बैटिंग से भी आपको अच्छा करके दे सकते हैं। शकील अहमद है, लेफ्टी बैटिंग करते हैं, left left arm orthodox bowling कराते हैं, बारह मैचेस में इक्यावन रन से आठ विकेट है, थोड़ी बहुत बैटिंग भी कर लेते हैं, बॉलिंग भी कराते हैं। लास्ट मैच में यहाँ पे एक ओवर की बॉलिंग मिली यहाँ पे, जिसमें इनको विकेट नहीं मिला, उससे पहले का फॉर्म आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। रफ़ी उल्ला है, राइटी बैटिंग करते हैं, राइट मीडियम बॉलिंग डालते हैं, सोलह मैचेस में एक सौ चौरानवे रन है, सोलह का एवरेज है, बारह विकेट है। लास्ट में सिर्फ एक ओवर ही इनको दिया गया, तो इस वजह से इनको भी स्मॉल लीग में नहीं लेना है, जीएल में ट्राई कर सकते हो। फयाज बुट दोस्तों फर्स्ट बॉलिंग में इंपॉर्टेंट रहेंगे, डेथ में आते हैं और ओवरऑल भी अच्छे बॉलर हैं, तैंतीस मैच में तैंतीस विकेट है, तो अच्छा खासा लगभग रिकॉर्ड रखते हैं। बाकी फर्स्ट बॉलिंग आप लोग लेके इनको जा सकते हो क्योंकि डेथ के बॉलर और लास्ट मैच में भी तीन विकेट निकाल के आ रहे हैं। बिलाल खान को लास्ट मैच में विकेट नहीं मिला, पर विकेट टेकर है फर्स्ट बॉलिंग में, ये प्लेयर भी काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं, अपनी टीम में लेके इनको जरूर चलना है। बाकी दोस्तों यहाँ पे जो बेंच पर बैठने वाले हैं उन सबका आप लोग यहाँ पे स्टार्स देख के चल सकते हो। बाकी इनमें से कोई भी खेलता है उसका स्टार्स आपको टॉस का टेलीग्राम पर मिल जाएगा, तो उसके लिए आप लोग टेलीग्राम से जरूर जुड़ जाना। सॉरी दोस्तों, इनके अलावा यहाँ पे हम लोग अब बात करते हैं स्टार्टिंग ओवर और डेथ ओवर्स के बॉलर्स के बारे में। तो यहाँ से आपको स्टार्टिंग में बिलाल खान, फयाज बुट, मेहरान खान, ये आपको स्टार्टिंग में देखेंगे। डेथ ओवर में आपको यहाँ पे बिलाल खान, इनके साथ में फयाज बुट, और अगर कलीमुल्ला खेल जाते हैं तो वो भी डेथ में आते हैं। तो आप ये चीज़ यहाँ पे देख के चल सकते हो। अब यहाँ पे दोस्तों हम लोग बात कर लेते हैं नामीबिया की टीम के बारे में। तो यहाँ पे दोस्तों हम लोग नामीबिया की टीम की प्लेइंग इलेवन और प्लेयर स्टार्ट्स के बारे में जानते हैं, पर उससे पहले दोस्तों बता दूं नामीबिया की टीम अपना यहाँ पे लास्ट वाला मैच जीत के आ रही है। अब हम लोग यहाँ पे नामीबिया की टीम की प्लेइंग इलेवन और प्लेयर स्टार्ट्स के बारे में जानेंगे, तो आप लोग यहाँ वीडियो को बिल्कुल स्किप मत करना ताकि आपको यहाँ पे हर एक प्लेयर के बारे में अच्छे समझ में आ जाए। तो सबसे पहले बात करें जैन पॉल जेपी कॉटजे की, लेफ्टी बैटिंग करते हैं, बीस का इनका एवरेज है, लगभग ठीक ठाक खिलाड़ी है। हालांकि रिसेंट फॉर्म अगर आप देखोगे तो उतना अच्छा नहीं रहा, पर प्लेयर ये इंपॉर्टेंट है, तो इनको आप लोग जीएल में जरूर रोटेट कर जीएल में जरूर रोटेट कर लेना। मलान क्रूगर हैं, राइटी बैटिंग करते हैं, तेईस का इनका एवरेज है, लास्ट में आठ बनाए, उससे पहले का फॉर्म आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। इरासमस दोस्तों यहाँ पे मस्ट पिक है, आपको लगभग तीन से चार ओवर की बॉलिंग देंगे, प्लस बैटिंग भी काफी अच्छी करते हैं, तो आपके सीवीसी के भी काफी अच्छे ऑप्शन रहने वाले हैं। जैन फ्राइलिंक है, सिर्फ बैटिंग कर रहे हैं, अभी इनको बॉलिंग नहीं दी जा रही है, इस वजह से स्मॉल लीग में थोड़े से रिस्की रहेंगे, हालांकि ट्राई कर सकते हो, अपने टीम के मैन ऑलराउंडर हैं, अगर बॉलिंग करा गए तो काफी अच्छा करके देने वाले हैं। वैसे जो अभी रिसेंट में जो टी ट्वेंटी मैचेस खेल रहे हैं, इस सीरीज से पहले भी जो मैचेस खेले हैं उसमें भी इनको बॉलिंग नहीं दी गई है, तो यानी कि प्योर बल्लेबाज के तौर पे अभी इनकी टीम इस्तेमाल कर रही है। बाकी अच्छे ऑलराउंडर हैं, बॉलिंग कराएंगे, इंपॉर्टेंट है, तो इनका आप लोग यहाँ पे जीएल स्मॉल लीग दोनों में ट्राई कर सकते हो। जैन ग्रीन है, विकेट कीपर बल्लेबाज है, चौदह का एवरेज है, थोड़े से एवरेज खिलाड़ी है, बैटिंग करने थोड़ा सा नीचे आते हैं, जीएल में ट्राई कर सकते हो। इनके अलावा यहाँ पे ग्राड जेंस वैन रेंसबर्ग, इनका आप लोग यहाँ पे नाम देख लेना, ग्राड जेंस वैन रेंसबर्ग, काफी लंबा नाम है, राइटी बैटिंग करते हैं, लेग ब्रेक बॉलिंग कराते हैं। हालांकि लास्ट में इनको बॉलिंग नहीं दी गई, पर उससे पहले जो उन्होंने तीन टी ट्वेंटी के मैचेस खेले उसमें तीनों में बॉलिंग कराई है, तो इनको भी आप लोग जीएल में जरूर ट्राई करना। डेविड वीजी आपको यहाँ पे मस्ट पिक है, फर्स्ट बॉलिंग में डेथ में भी आते हैं और अच्छे ऑलराउंडर है, इंपॉर्टेंट है, अपनी टीम में लेके जरूर जाना है। डिलन लीचर का देखोगे राइटी बैटिंग करते हैं, राइट मीडियम बॉलिंग डालते हैं, पांच मैचेस में उनसठ रन हैं, उनसठ का एवरेज, और लास्ट में तो एक ओवर भी ये करा गए थे, तो इनको भी आप लोग जीएल में ट्राई कर सकते हो। बाकी यहाँ पे ट्रम्पलमैन फर्स्ट बॉलिंग में डेथ में आते हैं, मस्ट पिक है, अपनी टीम में लेके इनको जरूर जाना है। स्कॉल्टा है, तिरपन मैचेस में सत्तावन विकेट है, लुंगमानी के सत्ताईस मैच में इक्कीस विकेट है, तो ये आप लोग यहाँ पे सबका देख के चल सकते हो। लुंगमानी को भी दोस्तों लास्ट मैच में इनका भी सिलेक्शन काफी कम था, मैंने आपसे बोला भी था लास्ट वाली वीडियो में कि ये प्लेयर इंपॉर्टेंट है, अगर पूरे ओवर कराएंगे तो विकेट लेके जाते हैं, तो आप लोग इनका भी यहाँ पे देख के चल सकते हो, तीन विकेट लेके गए लास्ट मैच में। मैंने इस वजह से इनको पिक नहीं किया था क्योंकि इससे पहले जो मैचेस खेल रहे थे उसमें इनके ओवर कट रहे थे, पर लास्ट में काफी अच्छी बॉलिंग कराई, तीन विकेट लेके गए, तो इनको आप लोग फिर से ट्राई कर सकते हो। बाकी दोस्तों यहाँ पे जो बेंच पर बैठने वाले हैं उन सबका आप लोग यहाँ पे स्टार्ट्स देख के चल सकते हो। अब यहाँ पे दोस्तों हम लोग इनके स्टार्टिंग ओवर और डेथ ओवर्स के बॉलर्स की बात करें तो यहाँ से आपको स्टार्टिंग में Ruben Trumpelmann, David Wiese, Bernard Scholtz, ये आपको स्टार्टिंग में देखते हैं। डेथ ओवर्स में आपको यहाँ पे रूबेल ट्रम्पलमैन, डेविड वीजे और लुंगमानी, ये भी लुंगमानी भी डेथ में आ सकते हैं, हालांकि लास्ट में ट्रम्पलमैन और डेविड वीजे यही दोनों आए थे, पर लुंगमानी भी डेथ में करा लेते हैं, तो आप इनका भी यहाँ पे देख के चल सकते हो। तो दोस्तों अब हम लोग यहाँ पे बात करते हैं दोनों टीम्स के हेड टू हेड मैचेस के बारे में। तो दोनों टीम्स ने हेड टू हेड में टोटल यहाँ पे चार मैचेस खेले हैं, जिसमें से तीन नामीबिया ने जीता, एक यहाँ पे ओमान ने जीता है। अब हम लोग यहाँ पे बात करते हैं top picks by head to head, यानी कि कौन कौन से वो प्लेयर हैं जिन्होंने हेड टू हेड में अच्छा किया हुआ है, तो उनके बारे में हम लोग यहाँ पे जानने वाले हैं। तो आकिब इलियास दो मैचेस खेले हैं, सैंतीस रन से अट्ठारह का एवरेज है, दो विकेट है, तो इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपको बैट बॉल दोनों से पॉइंट देंगे, अपनी टीम में लेके इनको जरूर जाना है। कश्यप प्रजापति ने एक ही मैच खेला, जो लास्ट वाला खेला, तैंतीस रन की पारी रही। डेविड वीजे ने एक मैच इसमें तेईस not out की पारी रही है और एक विकेट है। इरासमस ने दो मैचेस खेले हैं, अट्ठारह रन हैं, चार विकेट, तो यह बैटिंग से फ्लॉप रहे हैं, पर इन्होंने बॉलिंग से यहाँ पे एक विकेट, सॉरी यहाँ पे, हाँ सॉरी दोस्तों यहाँ पे मैं थोड़ा सा कंफ्यूज हो गया, तो यहाँ पे इरासमस ने दो मैचेस खेले, अट्ठारह रन से चार विकेट, तो बैटिंग से ये फ्लॉप रहे पर बॉलिंग से चार विकेट निकाले, तो ये भी आपके काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। फयाज बुट ने दो मैचेस खेले हैं जिसमें चार विकेट हैं। स्कॉल्टज के भी दो मैचेस में चार विकेट है। मेहरान खान का एक मैचेस में दो विकेट है। तो आप लोग यहाँ पे हर एक प्लेयर का देख के चल सकते हो। इनके अलावा देखोगे बिलाल खान ने दो मैचेस में चार विकेट निकाले हैं। लुंगमानी का एक मैच में तीन विकेट है जो कि लास्ट वाले मैच में निकाल के आ रहे हैं। अब हम लोग यहाँ पे जान लेते हैं इस वेन्यू पे कौन कौन अच्छा करता है, तो वो भी हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों आप लोग वेन्यू पे देखोगे तो आपको यहाँ पे ओमान के जो प्लेयर हैं उनके ही यहाँ पे रिकॉर्ड देखने को मिलेंगे, क्योंकि यहाँ पे जो नामीबिया के प्लेयर्स हैं उन्होंने इस वेन्यू पे ज़्यादा नहीं खेला, मतलब ज़्यादा क्या खेला ही नहीं है, इस वजह से उनके रिकॉर्ड आपको यहाँ पे देखने को नहीं मिलने वाले। तो यहाँ पे जो ओमान के प्लेयर हैं उनका देख सकते हो, जीशान मकसूद हैं, तेईस मैचेस में चार सौ सतहत्तर रन है, सैंतीस का एवरेज है, बीस विकेट है, लगभग काफ़ी अच्छा स्टार्ट रखते हैं, लास्ट में जरूर फ्लॉप रहे पर इंपॉर्टेंट है। कश्यप प्रजापति उन्नीस मैच में चार सौ दस रन है, सत्ताईस का एवरेज है। जतिंदर सिंह खेल जाते हैं, इनका भी काफ़ी अच्छा है, बाईस मैच में पाँच सौ बासठ रन हैं, उनतीस का एवरेज है। बिलाल खान के उनतीस मैच में बत्तीस विकेट है यहाँ पे। इनके अलावा लुंगमानी लुंगमैनी का यहाँ पे एक मैच में तीन विकेट है जो कि लास्ट मैच में निकाला। तो आप लोग यहाँ पे हर एक प्लेयर का देख के चल सकते हो। तो दोस्तों अब हमने यहाँ पे हर एक प्लेयर के बारे में जान लिया, इस मैच के बारे में जान लिया। अब हम लोग अपनी टीम देख लेते हैं जो फिलहाल मैंने इस मैच की आप लोगों के लिए बनाई हुई है। पर फाइनल टीम के लिए टेलीग्राम से जरूर जुड़ जाना, क्योंकि टॉस के बाद जो मेरी फाइनल टीम होगी वो टेलीग्राम पर ही मिलेगी, तो जुड़ जाना। लिंक आपको इसी वीडियो का डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा मेरे telegram channel का। तो चलिए अब हम लोग अपनी टीम देख लेते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों विकेट कीपिंग में आप देखोगे तो मैंने यहाँ पे विकेट कीपिंग में सॉरी यहाँ पे मैंने विकेट कीपिंग में अठावले को लिया है, जो कि आपको ओपनिंग करते हुए देखेंगे। टी ट्वेंटी के अच्छे खिलाड़ी, अच्छा खासा स्टार्ट्स रखते हैं, लास्ट में फ्लॉप रहे पर इंपॉर्टेंट है, मैंने इस वजह से इनको लिया है। आप लोग चाहो जैसा कि जनता कर रही है यहाँ पे ग्रीन के साथ जा रही है, आप लोग इनको भी लेके जा सकते हो। लास्ट में अच्छा कर गए, पर ओवरऑल अगर आप इनका रिकॉर्ड देखोगे तो एवरेज प्लेयर है और बैटिंग करने भी लगभग थ्री डाउन पर आएंगे, तो इस वजह से मैंने फिलहाल इनको नहीं लिया। हालांकि आप लोग ट्राई करना चाहो तो फर्स्ट बैटिंग में कर सकते हो, जब जब नामीबिया की टीम पहले बैटिंग करे, थ्री, थ्री डाउन पे आपको बैटिंग देंगे प्लस विकेट कीपिंग करेंगे, तो आप लोग इनको ट्राई कर सकते हो। मैंने फिलहाल यहाँ पे अठावले को ही लिया है। कोटजे की बात करें, ओपनिंग करते हैं, रिसेंट उतना अच्छा नहीं है पर प्लेयर ये भी अच्छे हैं, आप लोग ट्राई करना चाहो इनको भी कर सकते हो। मैंने अठावले को लिया है। बैटिंग सेक्शन में देखोगे यहाँ पर मैंने के प्रजापति को लिया है, जो कि लास्ट में अच्छा करके आ रहे हैं और एक ठीक ठाक खिलाड़ी है, तो मैंने इनको पिक किया है। इनके अलावा आप देखोगे क्रूगर का ऑप्शन है, इनको पिक कर सकते हो, लीचर को कर सकते हो, पर लीचर की बैटिंग ऑर्डर यहाँ पे नीचे रहता है, लास्ट में एक ओवर की बॉलिंग करा गए थे तो इनको जीएल में रोटेट कर सकते हो। रफ़ी उल्ला भी दोस्तों आपके जीएल के अच्छे पिक हैं, लास्ट में एक ओवर ही मिला पर ये भी अच्छी खासी बॉलिंग भी कराते हैं और बैटिंग भी ठीक ठाक करते हैं, तो इनको जीएल में रोटेट कर लेना।
जे सिंह खेल जाते हैं, अच्छे प्लेयर है, रिसेंट इनका भी उतना अच्छा नहीं है पर प्लेयर ये भी इंपॉर्टेंट है। जेंस रेंसबर्ग को लास्ट मैच में बॉलिंग नहीं दी गई, इस वजह से स्मॉल लीग में नहीं लेना है, जीएल में रोटेट कर सकते हो। के कैल भी आपके जीएल के अच्छे पिक है, तो जीएल के आपके पास यहाँ पे काफी ऑप्शन है, पर स्मॉल लीग में इनको नहीं लेना है। तो स्मॉल लीग में मैंने फिलहाल यहाँ पे के प्रजापति को ही पिक किया है। ऑलराउंडर सेक्शन में देखोगे यहाँ पे मैंने मेरवे इरासमस को लिया है, डेविड विजे को लिया है, इलियास सुलेरी को लिया है, मकसूद को लिया है। इनके अलावा मेहरान खान को भी लिया है, जो कि अभी रिसेंट में लगातार चार चार ओवर की बॉलिंग करा रहे हैं और अच्छा खासा परफॉर्मेंस भी रहा है, तो इस वजह से मैंने इन पांचों को पिक किया है। फ्राई लिंक अपने टीम के मैन ऑलराउंडर है, पर इनसे ऑलराउंडर वाला अभी काम नहीं कराया जा रहा है, इस वजह से मैंने पिक नहीं किया है। ए खान को भी यहाँ पे आप लोग एक जीएल में रोटेट कर सकते हो, स्मॉल लीग में मैं शायद लेके नहीं जाने वाला। लास्ट में आपने देखा होगा सिलेक्शन 80% के आसपास इनका था, तब भी मैंने पिक नहीं किया था, पर अब अब इनका सिलेक्शन भी काफ़ी कम हो गया है, तो मैं फिलहाल इनको अभी नहीं ले रहा हूँ। बाकी नीचे यहाँ पे कोई नहीं खेल रहा है। तो फिलहाल दोस्तों मैंने इन पांचों को पिक किया है। बॉलिंग सेक्शन में देखोगे यहाँ पर मैंने ट्रम्पलमैन को लिया है, फयाज बुट को लिया है, बिलाल खान को लिया है और नीचे स्कॉल्टच को लिया है। अब आप लोग क्या कर सकते हो, अगर नामीबिया की टीम पहले बॉलिंग कर जाती है तो आप लोग एफ बुट की जगह लुंगमानी कर सकते हो, या फिर स्कॉल्टच की जगह पर भी यहाँ पे लुंगमानी के साथ जा सकते हो। तो ये चेंज आप लोग कर सकते हो। मैंने फिलहाल यहाँ पे स्कॉल्टच को लिया, लुंगमैनी को मैं लेके मैं लेके जा सकता हूँ अगर यहाँ पे नामीबिया की टीम पहले बॉलिंग करे। बाकी नीचे आप देखोगे एस अहमद को जीएल में रोटेट कर लेना, बाकी नीचे कोई नहीं खेल रहा है। तो फिलहाल दोस्तों जो मेरी यहाँ पे टीम बन रही है वो यहाँ पे कुछ इस प्रकार है। अब यहाँ पे मैंने अपनी कप्तानी मैरवी इरासमस को दिया, वाइस कैप्टन मैंने यहाँ पे इलियास सुलेरी को किया है। आपके पास जो अदर ऑप्शन यहाँ पे सीवीसी के रहेंगे, डेविड वीजे रहेंगे। अगर नामीबिया की टीम पहले बॉलिंग करती है तो इनको भी आप लोग सीवीसी कर सकते हो। इनके अलावा मकसूद भी आपके वीसी के अच्छे ऑप्शन रहने वाले हैं। तो ये चार बेस्ट ऑप्शन है, आप लोग इनमें से जिसको करना चाहो कर सकते हो। फिलहाल मेरी ये टीम है, अगर इस टीम में कुछ भी चेंज होगा तो आफ्टर टॉस आपको टेलीग्राम पे बता दूंगा, तो उसके लिए आप लोग मेरे टेलीग्राम से जरूर जुड़ जाना। लिंक आपको इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा मेरे telegram channel का। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं फिर एक नई वीडियो के साथ। पूरा वीडियो वॉच करने के लिए थैंक यू सो मच दोस्तों।